हेलो दोस्तों, आज हम करेंगे मैराथन का तीसरा पार्ट। ठीक है, तीसरा या चौथा पार्ट है, मुझे इतना याद नहीं क्योंकि मैं शादी में गया हुआ था और दो तीन के लिए इस चक्कर में आपकी क्लास नहीं हो पाई थी। ठीक है, तो कोई बात नहीं, अब इस क्लास को पूरा कंप्लीट कर लेते हैं। ठीक है, चलिए शुरू करते हैं पहले क्वेश्चन के साथ। कह रहा है शाहरुख ने रानी से कुछ ऋण लिया, मतलब उधार लिया, सात परसेंट वार्षिक साधारण ब्याज पर लिया है। कहने का मतलब ये है कि शाहरुख ने रानी से क्या करा, कुछ पैसे लिए, सात परसेंट जो है इंटरेस्ट पे, कौन सा, सिंपल इंटरेस्ट लिया। अगर चार वर्ष बाद उसे ब्याज मूलधन दोनों का two five six double zero रुपये दिया तो उसे कितना ब्याज देना पड़ा। कहने का मतलब ये है कि अगर उसे अमाउंट कितना two five six double zero अगर देना पड़ा तो उसने पूछा है कि कितना उसका ब्याज था, मतलब ऐसा ही निकालना है। तो बहुत ही आसान है। देखिए एक बात बताइए मुझे कि चार वर्ष की बात है, सबसे सिंपल क्वेश्चन है। देखो सात परसेंट का मतलब क्या होता है, सेवन बाय हंड्रेड, मतलब एक साल में सात रुपये का ब्याज दिया होगा, तो चार साल में कितना दिया होगा, सेवन इंटू फोर कितना होगा, ट्वेंटी एट रेशियो। ये रेशियो में कर रहा हूँ, ठीक है। अगर सौ रुपये के हिसाब से सात रुपये का रेशियो एक साल में दिया होगा तो चार साल में कितना दिया होगा, ट्वेंटी एट रेशियो हमारा क्या दिया होगा, उसने ब्याज दिया होगा। समझ में आ गया। तो इसका मतलब अमाउंट कितना हो गया मेरा, प्रिंसिपल दिख रहा है आपको प्लस एस आई, तो प्रिंसिपल प्लस एस आई कितना है मेरा, एक सौ अट्ठाईस रेशियो, और वही मेरा किसके बराबर है, two five six double zero के बराबर है। काट दो, अट्ठाईस से कम अट्ठाईस, अट्ठाईस दूनी दो सौ छप्पन, दो सौ हो जाएगा। इसका मतलब क्या है, एक रेशियो का मतलब कितना है मेरा, दो सौ रुपये। कितना है, दो सौ रुपये। अब कुछ भी निकाल सकते हो आप, ये आपका प्रिंसिपल है और ये आपका एस आई है। तो उसने क्या पूछा है, एस आई, तो एस आई का मतलब कितना हो जाएगा मेरा, ट्वेंटी एट रेशियो, तो दो सौ multiply by twenty eight, multiply करोगे तो ट्वेंटी एट इंटू टू करोगे तो कितना आ जाएगा, छप्पन, तो छप्पन और डबल जीरो, तो ऑप्शन ए इसका करेक्ट आंसर है। अगर आप चाहो तो इसे सिंपल भी कर सकते हो, वो P into R into T divide by hundred करोगे ना तब भी आपका सिंपल आंसर आ जाएगा। चलिए करते हैं अगला क्वेश्चन। देखिए अगला क्वेश्चन कह रहा है साधारण ब्याज पर एक निश्चित धनराशि एक निश्चित ब्याज के दर से बीस वर्षों में अपने आप की छः गुना हो जाती है, तो ब्याज की रेट बतानी है। देखिए सिंपल सी बात है, अगर अमाउंट हो रहा है मेरा छः गुना, मतलब सिक्स टाइम्स या सिक्स रेशियो मान लो, तो प्रिंसिपल कितना था भाई मेरा, वन रेशियो। बात समझ में आ रही है, ये वन है, तो इसका मतलब क्या है मेरा, ऐसा ही कितना रहा होगा मेरा, फाइव रेशियो। बात समझ में आ रही कि नहीं आ रही, ये वन है, ये फाइव, यही तो हुआ होगा सिक्स रेशियो। कितने टाइम में भाई, बीस सालों में। कितना, बीस सालों में, बीस ईयर्स। तो उसने बोला है तो ब्याज की रेट क्या होगी, तो बहुत ही आसान है। देखो एस आई का फॉर्मूला लगा दो। एस आई का फॉर्मूला क्या होता है, P into R into T divide by hundred, यही होता है मेरा एस आई का। लेकिन मुझे अमाउंट भी निकालना है, है ना, अमाउंट निकालना है, तो अमाउंट का मतलब क्या होता है, प्रिंसिपल दोबारा ऐड कर देंगे हम, ये वाली बात है। चाहे तो आप ऐसे कर लो, चाहे आप ऐसे कर लो, कोई दिक्कत नहीं है। तो इसे हटाओ, इसे हटाओ, हम सिर्फ एस आई वाले से निकाल रहे हैं, कर लेते हैं। एस आई कितना है भाई मेरा, फाइव रेशियो, पी कितना है मेरा वन रेशियो, रेट कितनी है, ये आर है अलग, ये रेशियो वाला है और ये वैसे हंड्रेड, और टाइम कितना है मेरा बीस साल। सॉल्व करोगे इसे पाँच एकम पाँच, ठीक है, फाइव फाइव फोर जो ट्वेंटी, और ये कटेगा कितना आ जाएगा पच्चीस। तो रेट कितनी आ जाएगी मेरी पच्चीस परसेंट। कितनी आ जाएगी मेरी पच्चीस परसेंट। बात समझ में आ गई, ये आर है थोड़ा साफ साफ करना, बात समझ में आ गई। तो रेट कितनी हो जाएगी पच्चीस परसेंट। चलिए करते हैं अगला क्वेश्चन। देखिए अगला क्वेश्चन कह रहा है एक हौज में दो नल ए और बी लगे हुए हैं, मतलब जैसे एक हौज मान लो या फिर टंकी कुछ ही मान सकते हैं, ये लो ये आपकी टंकी हो गई, इसमें ए नल और बी नल दोनों लगे पड़े हैं। कह रहा नल ए पाँच लीटर प्रति मिनट की दर से हौज में पानी भरता है, मतलब जो ये हमारी टंकी है, टैंक है, इसमें जो ए है, देखो इंग्लिश में नहीं है मैं मानता हूँ, लेकिन मैं बोल इंग्लिश में भी रहा हूँ, ठीक है। तो ए जो है उसकी कैपेसिटी क्या है कि पाँच लीटर पर मिनट, मतलब एक मिनट में पाँच लीटर भर देता है। एक घंटे के बाद किया तो हम तीस से मल्टीप्लाई कर देंगे। जबकि दूसरा नल बी उसे भरे हुए नल को चालीस घंटे में खाली कर देता है। तो बी ये बाहर निकालने वाला नल है, बात समझ में आ गया। मतलब ए जो है उसमें पानी अंदर भरता है, ये ऐसे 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 ऐसे, और ये क्या है बाहर निकालता है। ये हमारा बी हो गया, ये हमारा ए हो गया। अब टंकी भरेगी तो ए की कैपेसिटी ज़्यादा है, मतलब ए की जो क्षमता ज़्यादा है, और अगर खाली होगी तो बी की ज़्यादा है। देख लेते हैं क्या है, खाली कर सकता है। जब हौज पूरी तरह खाली तथा दोनों नल एक साथ खोल दिए जाएं तो एक सौ बीस घंटे में हौज पूरी तरह भर जाता है। कहने का मतलब ये है कि अगर जब पूरा ये खाली हो और अब दोनों नल को एक साथ खोला जाए, मतलब ए प्लस बी को अगर साथ साथ खोल दिया जाए तो कितनी देर में एक सौ बीस घंटे में जो है टंकी भर जाती है। इसका मतलब ए ज़्यादा है, ए का वर्क, ए की एफिशिएंसी ज़्यादा है, कोई दिक्कत नहीं है। चलो निकाल लो, बी की एफिशिएंसी कितनी है चालीस घंटे, एलसीएम ले लो कितना जाएगा मेरा एक सौ बीस, ठीक है। ये एक की रेट से काम करते हैं, ये तीन की रेट से खाली करता है। इसका मतलब ये है कि ये तीन की रेट से खाली कर रहा है और दोनों मिलके एक की रेट से भर रहे हैं, तो इसका मतलब ये है कि ए की कैपेसिटी कितनी हो जाएगी चार, कितनी हो जाएगी चार। बात समझ में आई कि भैया दोनों मिलके एक काम कर रहे हैं और तीन कैपेसिटी खाली हो रहा है, तो एक चार की कैपेसिटी ए अकेला भर रहा होगा। अब ए को कितना टाइम लग रहा होगा, एक सौ बीस बटे चार कितना हो गया मेरा तीस आवर, कितने लग गए होंगे तीस घंटे। अब नल की इसमें बोला है तो हौज की क्षमता बताइए, मतलब वॉल्यूम बताना है। एक बताइए एक मिनट में अगर पाँच लीटर भरता है तो तीस घंटे में कितना भरेगा, फाइव से मल्टीप्लाई कर दो और आवर को मिनट में कन्वर्ट करने के लिए मल्टीप्लाई बाई सिक्सटी कर दो। इन तीनों को जैसे आप मल्टीप्लाई करोगे, देखो थ्री फाइव जब पंद्रह, ठीक है, पंद्रह चेक करोगे तो कितना आएगा, पूरा सॉल्व कर देना आपका नौ हज़ार लीटर आपका आंसर आ जाएगा। चलिए करते हैं अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन कह रहा है अर्चना अपने घर से स्कूल साठ किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से जाती है। कहने का मतलब जाने की स्पीड क्या है मेरी साठ किलोमीटर, तो एक्स मान लो साठ, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन घर लौटते समय चालीस की स्पीड से आती है, तो वाई मान लो कितना हो गया चालीस हो गया। तो पूरी यात्रा के दौरान उसकी औसत चाल, देखो औसत चाल का मतलब क्या है एवरेज स्पीड, एवरेज स्पीड, देखो एवरेज स्पीड और स्पीडों का एवरेज दो अलग अलग चीज़ें हैं। स्पीडों का एवरेज में क्या करता है, हम दोनों को प्लस करके डिवाइड बाय टू कर देंगे, वो नहीं होगा, ठीक है। हमसे बोला एवरेज स्पीड, तो एवरेज स्पीड का फॉर्मूला होता है टू एक्स वाई अपॉन में एक्स प्लस वाई। बात समझ में आ गई। टू एक्स वाई मतलब two into sixty into forty divide by sixty plus forty, hundred हो जाएगा। एक इससे कट गया और एक जीरो इससे कट गया, मल्टीप्लाई कर दो, सिक्स फोर जा ट्वेंटी फोर, ट्वेंटी फोर टू जा फोर्टी एट, तो फोर्टी एट किलोमीटर पर घंटे की इसकी एवरेज स्पीड है। तो कितना हो जाएगा, ऑप्शन वन इसका करेक्ट आंसर है। चलिए करते हैं अगला क्वेश्चन। देखिए अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन कह रहा है टू कॉमा टू बिंदु से गुजरने वाली उस रेखा के समीकरण, मतलब रेखा के समीकरण का मतलब क्या है, इक्वेशन ऑफ द लाइन। क्या इक्वेशन, ये इक्वेशन ऑफ द लाइन, बात समझ में आ गई, इक्वेशन ऑफ द लाइन. यदि रेखा मतलब जो लाइन है एक्स अक्ष के साथ 45 डिग्री के कोण में आती है। देखो ये कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री का क्वेश्चन है, थोड़ा बहुत इसका कनेक्शन 11 से भी है, ठीक है, और थोड़ा बहुत इसका 9 से भी है। चलो बनाते हैं। देखो इनडायरेक्टली ये ऐसा कुछ था, ये हमारा एक्स एक्सिस है, ये हमारा वाई एक्सिस है, तो कुछ स्लोप जो है 45 डिग्री बना रहा होगा, यहाँ से कुछ 45 डिग्री बना रहा होगा, ठीक है। जब 45 डिग्री बना रहा हो तो उसमें 10 की वैल्यू लेनी पड़ती है। तो इक्वेशन ऑफ द लाइन का फॉर्मूला होता है, ये लाइन नहीं है लाइन है, ठीक है। इक्वेशन ऑफ द लाइन का फॉर्मूला होता है मेरा वाई वाई वन माइनस का y two is equal to x, sorry x कह रहा हूँ, एम एक्स वन माइनस का एक्स टू, एक्स, एक मिनट यार थोड़ा साफ कर देता हूँ, अब ठीक है, एक्स टू माइनस का एक्स वन, बात समझ में आ गई। ये टू है, ये वन है, और यहाँ पर भी ये टू डाल देना, वन डालना, क्योंकि वो इधर आएगा ये इधर आएगा, कोई दिक्कत नहीं, सॉल्व कर लिया। लेकिन हमें क्या है, हमें वाई की वैल्यू दे रखी है, ये हमारा हो जाएगा एक्स मान लो, ठीक है, ये हमारा एक्स मान लो, पीछे वाला मेरा वाई मान लो, कोई दिक्कत नहीं है, रख दो वैल्यू पे, वाई टू रख दो कोई दिक्कत नहीं है, और एक्स टू रख दो कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो जब इसे रखोगे तो यहाँ कितना होगा, दो माइनस का y one is equal to m की वैल्यू यहाँ पर जो है एक्स की वैल्यू हम रखेंगे टू माइनस का एक्स वन, कोई दिक्कत तो नहीं है। अब एम की वैल्यू निकालनी है, अब एम जो है उस थीटा से पता चलेगा, तो एम कितना है यहाँ पर जो दे रखी है टेन फोर्टी फाइव, कितने रखी है टेन फोर्टी फाइव, क्योंकि एंगल फोर्टी फाइव को बन रहा है तो टेन फोर्टी फाइव लगेगा। टेन फोर्टी फाइव की वैल्यू क्या होती है वन, तो एम की वैल्यू कितनी हो जाएगी मेरी वन हो जाएगी। बात समझ में आई, एम की वैल्यू वन हो जाएगी, तो यहाँ पर एम की वैल्यू वन रख देनी है। अब आप इसे पूरा सॉल्व करोगे क्वेश्चन को ठीक से, तो क्या हो जाएगा मेरा x plus x minus y कितना बन जाएगा मेरा जीरो, एक्स माइनस वाई करोगे तो कितना बन जाएगा जीरो, सॉल्व कर लेना तो उसका हो जाएगा ऑप्शन टू। बात समझ में आई। चलिए करते हैं अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन देखिए, कह रहा है शुभ, गोविंदा और रेशमा, मतलब शुभ है, गोविंदा है और रेशमा है। कह रहा है इनका औसत वजन, मतलब इनकी एवरेज जो है, एवरेज वेट दे रखा है सिक्सटी फाइव, तो कोई दिक्कत नहीं है, इनको प्लस करके डिवाइड बाय थ्री करोगे तो कितना दे रखा है सिक्सटी फाइव दे रखा है, सिक्सटी फाइव दे रखा है, इन्हें मल्टीप्लाई कर देना यहाँ से, तो सिक्सटी फाइव मल्टीप्लाई बाय थ्री हमारा ये हो जाएगा टोटल, ऑल ओवर इनका एवरेज वेट हो जाएगा, <clears throat> सॉरी सम आ जाएगा इनका, ठीक है, मल्टीप्लाई करो तो इनको आ जाएगा। अब देखिए अगला क्या कह रहा है, कह रहा है शुभ और गोविंदा, शुभ प्लस गोविंदा का एवरेज स्पीड, एक मिनट, शुभ और गोविंदा की एवरेज स्पीड कितनी दे रखी है, मतलब एवरेज स्पीड कह रहा हूँ, एवरेज वजन कितना रखा है सिक्सटी थ्री, तो कितना हो जाएगा सिक्सटी थ्री टू, तो यहाँ मल्टीप्लाई हो जाएगा, कितना होगा sixty three multiply by two. और क्या बोल रखा है गोविंदा और रेशमा, मतलब गोविंदा प्लस रेशमा का एवरेज कितना दे रखा है सत्तर, तो डिवाइड बाय टू करेंगे is equal to सत्तर, तो इसे यहाँ भेज दें कितना आ जाएगा मेरा सत्तर इंटू दो, कोई दिक्कत नहीं है। तो उसने बोला गोविंदा का वजन बताओ। तो एक बात आइए, ये एक बात आइए, इनका नाम एक्स वाई जेड ले लो या फिर ये ले लो एस जी आर. अगर मैं S plus G plus R ये आपका दे रखा है और ये क्या निकला है मेरा एस प्लस जी और ये क्या है जी प्लस आर, तो इसका मतलब क्या है एस प्लस जी प्लस का जी प्लस आर. अगर हम इसमें से ये माइनस करूँगा तो एस से एस कट जाएगा, एक जी से एक जी कट जाएगा और एक आर से एक आर कट जाएगा, तो जी गोविंदा ही तो बचेगा। तो आपका यही आया आंसर कि इनका मल्टीप्लिकेशन जो आया और इसका मल्टीप्लिकेशन जो आया, जो इसका मल्टीप्लिकेशन आया, तो इन दोनों को प्लस करके ये वाला माइनस कर देना है। करके देख लो, सिक्सटी थ्री को अगर हम टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना बनेगा मेरा एक सौ छब्बीस, कर लो ठीक है। सत्तर को करेंगे दो से कितना आएगा एक सौ चालीस, और इसमें से जो ये सिक्सटी फाइव को अगर मैं थ्री से मल्टीप्लाई करूँगा तो कितना आएगा मेरा वन नाइन्टी फाइव। करके देखना, अगर इन्हें आप पूरा सॉल्व करोगे तो करके देखना इकहत्तर आएगा, तो उसका हो जाएगा ऑप्शन टू इकहत्तर। देखिए अगला क्वेश्चन कह रहे हैं दो सौ मीटर लंबी रेलगाड़ी दो सौ चालीस मीटर लंबे प्लेटफॉर्म को ग्यारह सेकंड में पार कर जाती है, तो रेलगाड़ी की चाल किलोमीटर में बताइए। बहुत ही आसान है, देखो हमें चाल निकालना है किलोमीटर पर आवर में, तो डिस्टेंस तो मेरा हो गया मेरा चार सौ चालीस, ठीक है। हमारा जो है टाइम कितना रखा है ग्यारह सेकंड, तो ये हमारी होगी स्पीड, डिस्टेंस अपॉन स्पीड। अब उसने बोला है किलोमीटर पर आवर में आना, तो किलोमीटर बड़ा है, कहता था ना मीटर से अगर किलोमीटर में जा रहे हैं, बड़े पे जा रहे हैं तो बड़ा ऊपर आएगा, तो कितना हो जाएगा अट्ठारह बटे पाँच। सॉल्व कर दो, ग्यारह कम ग्यारह, ग्यारह चौके चवालीस, जीरो जीरो, फाइव एक जा फाइव, फाइव से करेंगे फाइव एट जा फोर्टी, अट्ठारह को आठ से मल्टीप्लाई करो कितना आ जाएगा मेरा वन फोर्टी फोर, तो वन फोर्टी फोर किलोमीटर प्रति घंटा इसका आंसर है। ऑप्शन फोर एकदम करेक्ट आंसर है। चलिए करते हैं अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन देखिए, कह रहा है यदि एक रेलगाड़ी की सीटों में सीटों की संख्या उसकी लंबाई के बराबर है, मतलब जो सीट है वो लंबाई के बराबर है, मतलब लेंथ के बराबर है, तो उसने बोल रखा है यदि उसकी लंबाई का टू बाय फाइव भाग, मतलब कहने का मतलब ये है कि अगर मैं दोनों को एक्स मान लूँ तो एक्स का टू बाय फाइव भाग से तीन सौ अधिक है, मतलब उसकी लंबाई जो है वो लंबाई का जो उसकी सीटों की संख्या है वो लंबाई का टू बाय फाइव भाग से तीन सौ अधिक है। बात समझ में आई कि नहीं आई? मतलब ये जो है हमारा ये दो बटे पाँच भाग में अगर मैं तीन सौ जोड़ दूंगा तो वो किसके बराबर है मेरा, इसकी लंबाई, क्योंकि दोनों एक्स हैं तो बस दोनों को भाई एक्स मान लिया, कर दो सॉल्व, सॉल्व करोगे तो उसे यहाँ भेज दोगे कितना आएगा मेरा three by five x is equal to three hundred आ जाएगा। ये कट गया कितना मेरा सौ आ गया, और यहाँ पर पाँच ऊपर भेज देंगे तो कितना आ जाएगा पाँच सौ, तो एक्स वैल्यू कितना आ जाएगी पाँच सौ। तो टोटल लंबाई या फिर सीटों की संख्या कितनी है पाँच सौ। क्या पूछा है उसने, सीटों की संख्या, बात वही है, लंबाई पूछी है तब भी क्या है दोनों एक्स हैं, वो दोनों पाँच सौ हो जाएंगे। चलिए करते हैं अगला क्वेश्चन। देखिए अगला क्वेश्चन कह रहा है कि नाव की चाल धारा के साथ, मतलब धारा का मतलब ये है कि डाउन स्ट्रीम धारा के साथ कितनी है, मतलब इसका मतलब है एक्स प्लस वाई कितना दे रखा है मेरा बीस दे रखा है, और धारा के विपरीत मतलब अपोजिट अपस्ट्रीम कितनी है, एक्स माइनस वाई कितनी है, बारह। कोई नहीं, ये पहली क्वेश्चन है, ये दूसरी क्वेश्चन है, सॉल्व कर लो, कोई दिक्कत नहीं है। तो जैसे आप सॉल्व करोगे तो मैंने एक टेक्निक भी बताई थी आपको कि बीच वाली वैल्यू होती है। तो मैंने आपको एक बात बताई थी कि जब आपका दे रखा हो तो बीच वाली वैल्यू देखें, बीच वाली वैल्यू क्या होती है, मेरी बोट की स्पीड होती है। तो अगर देखा जाए तो इनकी बीच वाली वैल्यू क्या है, सोलह, क्या आ रही है, सोलह आ रही है, माइनस नहीं है, सोलह है, ठीक है। तो सोलह हमारी होगी बोट, और उनके बीच की दूरी क्या होगी, चार, तो चार हमारी क्या होगी, लहरों की स्पीड होगी। <clears throat> बात समझ में आ रही है? ये हमारी टेक्निक होती है, मैंने आपको पूरे जो है चैप्टर में बताई थी जब मैंने इसका बेसिक पढ़ाया था, ये ट्रायंगल वाला फॉर्म, ठीक है। चलो अब क्या बोल रखा है उसने, धारा की चार बोली है, तो धारा की चार कितनी है, चार। समझ में आ गया, ऑप्शन वन इसका करेक्ट आंसर है। चलिए करते हैं अगला क्वेश्चन। और जो पहले वाला जो क्वेश्चन है ये अभी जो मैंने कराया था, इसको आप चाहे क्वेश्चन को पूरा सॉल्व भी कर देना, x plus y is equal to twenty, x minus y is equal to twelve को सॉल्व करोगे तो एक्स वैल्यू सोलह आएगी, फिर वाई की वैल्यू चार आ जाएगी, ठीक है। जैसी आपकी विधियाँ होती है एलिमिनेशन मेथड, क्रॉस मल्टीप्लिकेशन मेथड, इन्हें लगा देना, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, कह रहा है अगर sine A plus sine B plus sine C sine D अगर चार है तो cos A plus cos B plus cos C cos D क्या होगा, यदि साइन ए इक्वल और छोटा है वन से। कहने का मतलब साइन थर्टी भी ले सकते हैं, फोर्टी फाइव कुछ भी ले सकते हैं, लेकिन सेटिस्फाइड कौन करेगा, sine ninety degree. Sine ninety degree की वैल्यू क्या होती है, वन होती है, यही हमारा सेटिस्फाइड करेगा। बात समझ में आ रही कि नहीं आ रही? क्योंकि यहाँ अगर हम जैसे हमने मतलब थर्टी ले लिया तो थर्टी की वैल्यू क्या होती है मेरी, वन बाई टू होती है, ठीक है। अब वन बाई टू को अगर मैं चार से मल्टीप्लाई करूँ, क्योंकि ये प्लस हो रहा है तो चार से मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो इसकी वैल्यू क्या आ रही है, दो आ रही है, जो कि चार को सेटिस्फाइड नहीं कर पा रही। तो सेटिस्फाइड सिर्फ कौन सी कर रही है, साइन नाइन्टी वैल्यू, कौन सी, साइन नाइन्टी की वैल्यू <clears throat> लगा दीजिए। देखिए अब आपका साइन नाइन्टी की वैल्यू क्या है, वन, तो ये हमारा नाइन्टी हो गया, तो ए की वैल्यू कितनी हो जाएगी मेरी, नाइन्टी डिग्री। बात समझ में आ रही है? इसी प्रकार से यहाँ भी वन होगा, यहाँ भी वन होगा, यहाँ एक वन होगा, चारों वैल्यू सेटिस्फाइड हो गई चार से, क्योंकि अगर ये वन है, ये वन है, ये वन है, ये वन है, इसका मतलब ए बी सी को मैं नाइन्टी डिग्री ले लिया है मैंने, तो ए बी कितना है नाइन्टी, बी बी कितना हो जाएगा मेरा नाइन्टी, ठीक है, सी बी कितना हो जाएगा मेरा नाइन्टी और डी बी कितना हो जाएगा मेरा नाइन्टी। बात समझ में आ रही है कि नहीं आ रही? भाई चारों को सेटिस्फाइड करना था, तो इसकी वैल्यू, इसकी वैल्यू, इसकी वैल्यू, इसकी वैल्यू कुछ भी रख सकते थे। तो भैया हमने सबकी वैल्यू क्या है, कॉम्प्र मतलब जो है इतना कॉम्प्लिकेट नहीं करा, हमने सिंपल से रख दी साइन नाइन्टी रख दी सबकी वैल्यू, क्योंकि वन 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 मिलेगा, यहाँ पर वन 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 और वन मिलेगा, तो टोटल मिला के चार हो जाएंगे। बात समझ में आ गया। अब उसने पूछा है cos A plus cos B plus cos C plus cos D, इसकी वैल्यू क्या होगी, तो कोई दिक्कत नहीं है, तो कॉस नाइन्टी डिग्री, ठीक है, प्लस कॉस नाइन्टी डिग्री, तो ऐसे चार बार कर दो, मल्टीप्लाई चार कर दो, साफ सीधी बात है भाई, बार बार नाइन्टी क्यों लिखा। अब कॉस नाइन्टी वैल्यू क्या होती है, जीरो, तो जीरो मल्टीप्लाई चार कितना हो जाएगा, जीरो, तो इसका हो जाएगा ऑप्शन वन जीरो। और ऐसी केसेस में सबसे ज़्यादा आंसर जो है जीरो ही आता है। मैंने बताया था ना, अगर क्वेश्चन समझ में ना आए तो उसका आंसर जीरो टिक कर देना, पचहत्तर परसेंट आंसर एकदम करेक्ट होगा। चलिए करते हैं अगला क्वेश्चन।
देखिए अगला क्वेश्चन कह रहा है एक वृत्त की त्रिज्या को दस परसेंट पहले, देखो दस परसेंट बढ़ा दिया पहले तो उसके पुराने नए क्षेत्रफल का अनुपात क्या होगा। मतलब वही वाली बात है कि रेडियस जो है बढ़ा दिया है। देखो बात अगर टू डी शेप की है तो हमारी चीज़ दो बार बढ़ेगी। दस परसेंट का जो है हमारा फॉर्मूला है, मतलब सॉरी फॉर्मूला कह रहा हूँ, दस परसेंट जो है बढ़ा दिया है, तो इनडायरेक्टली वही है, पहले दस था ग्यारह कर दिया है, दस था सॉरी दस है, दस है ग्यारह कर दिया, कोई दिक्कत तो नहीं है। कितना बढ़ा दिया, पहले था सौ, अब कितना कर दिया एक सौ इक्कीस। तो उसने बोला है कि उसके पुराने और नए का क्षेत्रफल बोला है, तो पुराना पहले आएगा बाद में आएगा नया, तो उसका हो जाएगा ऑप्शन टू हंड्रेड रेशियो इक्कीस। देखो इक्कीस रेशियो हंड्रेड भी दे रखा है, वो उसका उल्टा हो जाएगा, वो नए और पुराने का बोला है, लेकिन क्वेश्चन में ऐसा नहीं बोला, क्वेश्चन ने पहले पुराना बोला है फिर नया बोला है। आप चाहो तो उसके अंदर एक्स प्लस वाई प्लस का एक्स वाई अपॉन हंड्रेड वाला फॉर्मूला भी लगा देना, मतलब कितना हो जाएगा दस प्लस दस प्लस का दस इंटू दस डिवाइड बाई हंड्रेड करोगे, ये कट गया, तब भी कितना आ जाएगा मेरा इक्कीस आंसर आ जाएगा। बात समझ में आ गई, ठीक है। चलिए करते हैं अगला क्वेश्चन। क्वेश्चन देखिए अगला वाला कह रहा है यदि अट्ठारह विद्यार्थी, मतलब अठारह स्टूडेंट का एवरेज दे रखा है बीस, कितना रखा है आयु दे रखी है बीस, मतलब अट्ठारह जो बच्चे थे स्टूडेंट जो मान लो उनकी कितनी है एवरेज थी बीस। जब एक तीस वर्ष का एक नए विद्यार्थी पुराने विद्यार्थी को हटाकर आता है, कहने का मतलब जो है एक तीस ईयर का आदमी आ गया, पुराने वाले को हटा दिया उसने, कोई दिक्कत नहीं है, तो हटाकर आता है तो उसकी एवरेज मतलब तो उनकी औसत आयु एक वर्ष बढ़ जाती है। तो अभी भी अट्ठारह लोग हैं लेकिन एवरेज कितनी हो गई इक्कीस। कहने का मतलब ये है कि खुद के लिए साथ साथ सत्रह जनों के लिए वो एक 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 चीज़ लेकर आया, मतलब एक एक केज लेकर आया, तो एक इंटू अट्ठारह तो इतना हमारा एक्स्ट्रा लेकर आया होगा। अब एक्स्ट्रा कब लाएगा, जब ये बड़ा होगा तभी तो एक्स्ट्रा लाएगा। तो पहले वाला उसने पूछा है कि पुराने विद्यार्थी की आयु क्या थी, तो कोई दिक्कत नहीं, तीस में से अट्ठारह जाएंगे, बारह साल का था, वो पहले बारह का होगा, अब तीस का आया, जब तीस का आया तो सब सब के लिए एक एक लेकर आ गया, तो अट्ठारह एक्स्ट्रा लेकर आ गया, जिसके से एवरेज क्या होगी इक्कीस होगी। बात समझ में आई, तो इसका हो जाएगा ऑप्शन वन। चलिए करते हैं अगला क्वेश्चन। क्वेश्चन देखिए अगला वाला कह रहा है सुनीता और श्री संजय के पाँच वर्ष, पता नहीं कैसे ले नंबर नाम लेते हैं यार ये, जी भाई चलो कोई दिक्कत नहीं है। सुनीता और संजय के पाँच वर्ष पहले उम्र का अनुपात फाइव रेशियो थ्री था तथा दस वर्ष बाद उनका अनुपात फाइव रेशियो फोर हो जाता है, तो सुनीता की वर्तमान आयु बताइए। देखिए आपने वो टेक्निक तो करी होगी कि पहले फाइव एक्स मान लो फिर थ्री एक्स मान लो, इसे मैंने एक्स मान लिया, उसमें फिर पंद्रह मैं ऐड करूँगा तो फाइव अपॉन में फोर रख दूंगा, सॉल्व करूँगा, एक्स की वैल्यू आ जाएगी, वो हो गया। लेकिन एक दूसरी टेक्निक देख लो जो इंपॉर्टेंट है, दूसरी बेंच ना, ये तो कर रखी होगी। देखो पहले की एज क्या थी मेरी फाइव रेशियो थ्री, अब की कितनी है फाइव रेशियो फोर। अब देखिए इनका गैप कितने का है दो का, इनका कितने का है एक का, बराबर करो इसमें एक की मल्टीप्लाई, इसमें दो की मल्टीप्लाई। तो अगर नई रेशियो देखी जाए तो कितनी हो जाएगी मेरी, फाइव रेशियो थ्री और कितनी हो जाएगी टेन रेशियो एट। अब गैप देखिए, अब गैप कितने का है, यहाँ पर कितने का है दो का गैप, और यहाँ पर भी कितने का है दो का गैप, बिल्कुल सही है। अब यहाँ से अगर आप गैप देखोगे तो भी बराबर आएगा, कितना है फाइव रेशियो, कितना है फाइव रेशियो। देखो तीन और आठ, पाँच और दस का रेशियो कितना है फाइव, तो उस फाइव रेशियो का मतलब ही कितना है मेरा पंद्रह साल, कितना है पंद्रह साल, क्योंकि पंद्रह साल का गैप आ गया ना, तो फाइव रेशियो का मतलब कितना हो जाएगा पंद्रह ईयर्स, कितना हो जाएगा पंद्रह साल, क्योंकि पहले पाँच साल पहले की बात हो रही है और दस साल बाद की बात हो रही है। बात समझ में आ रही है? तो ये वर्तमान आयु बतानी है सुनीता की, बात समझ में आ रही है? तो देखिए पंद्रह साल हमारा दे रखा है, तो काट दीजिए, कितना हो जाएगा मेरा थ्री हो जाएगा। तो एक रेशियो का मतलब कितना है तीन साल, कितना है, कितना है थ्री ईयर। अब उसने बोला है सुनीता की, देखो ये सुनीता की एज है, ये संजय की एज है, ठीक है, एस वाई मान लो ये। तो सुनीता की पाँच वाली एज कितनी थी, सॉरी ये मान लो फाइव है, पहले कितनी थी फाइव, मतलब फाइव रेशियो थी। और उसने बोला है कि दस वर्ष बाद, मतलब पाँच साल पहले और दस वर्ष बाद, तो प्रेजेंट एज कितनी हो गई मेरी फाइव एक्स या फाइव आर मान लो प्लस फाइव हो गया ना, बात समझ में आ रही कि नहीं आ रही? भाई पहले इतनी थी, फिर पाँच साल और आया होगा, फिर दस साल और आया होगा, तब जाके ये टेन आर हुई होगी। तो ये हमारी एवरेज, मतलब ये हमारी एज हुई होगी सुनीता की। रख दो वैल्यू पुट कर दो, एक रेशियो का मतलब कितना है तीन आर, तो पाँच दिया कितना हो जाएगा पंद्रह, पंद्रह प्लस पाँच कितना होगा बीस साल, तो बीस साल इसका करेक्ट आंसर है। आप चाहो तो इसे कर लेना, नहीं समझ में आया एक बार रिपीट कर देना, अगर तब भी नहीं आया होगा तो मैं अगली वीडियो में इसे करा दूंगा। और बाकी जो सिंपल आपका टेक्निक है वो जो हमारी एक्स वाली है कि हमने फाइव एक्स और थ्री एक्स माना, फिर प्लस का पंद्रह प्लस का पंद्रह करा, is equal to five ratio four, five upon four करोगे, सॉल्व करोगे तब भी हमारी एक्स की वैल्यू थ्री आ जाएगी, फिर आप पुट कर लेना। चलिए करते हैं वीडियो का लास्ट क्वेश्चन। कह रहे हैं यदि x plus y plus z अगर पंद्रह है, x y plus y z plus z x हमारा एट्टी फाइव है, तो x square plus y square plus z square का मान बताना है। सिंपल सी बात है, फॉर्मूला होता है मेरा कि अगर a plus b plus c, मैं ए कहता हूँ आप एक्स वाई जेड कहते होंगे, कोई दिक्कत नहीं है, का स्क्वायर क्या होता है a square plus b square plus c square plus का two a b plus b c plus c a, कोई दिक्कत नहीं है। वैल्यू पुट करोगे आपका आंसर आ जाएगा। ये कितना देर का पंद्रह, तो पंद्रह का स्क्वायर कर दो, ये तो हमें निकालना है, तो निकालना है इसे एम मान लो, कोई दिक्कत तो नहीं है। और two a b b c b c ये जो आपका दे रखा है एट्टी फाइव हो जाएगा। जैसे आप पूरे की वैल्यू सॉल्व करोगे तो आपका आंसर निकल जाएगा और वो आंसर आएगा आपका फिफ्टी फाइव। बात समझ में आ गई, पूरा सॉल्व कर देना, ये आपका टू टू फाइव आएगा। या आप एट्टी फाइव को अगर टू से मल्टीप्लाई करोगे तो कितना आएगा इसका, सॉल्व कर देना तो आपका इसी आंसर आ जाएगा। चलिए इसके साथ करते हैं वीडियो का एंड, ठीक है। काफ़ी टाइम बाद मैंने ये वीडियो बनाई है, दो चार दिन बाद बनाई है, तो <clears throat> हल्का सा गला ही बैठा हुआ है, मैं हूँ नहीं दिल्ली में, तो जैसे ही अब आऊँगा तो और अच्छे तरीके से मैं इसे वीडियो बना दूंगा और थोड़ा इंग्लिश में इसका कन्वर्ट कर दूंगा, ठीक है। चलिए मिलते हैं अगली क्लास में, till then bye bye, take care.